हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आपको हमारे चैनल Keshav electric पर। देखिए दोस्तों, आज ये मिक्सी का छोटा चटनी जार है, जिसका ये नीचे का कपलिंग जो होता है वो एकदम उसी में चिपक के गल उल गया है। इतना हार्ड गर्म हो गया और बूस्ट बिल्कुल जाम है दोस्तों, ब्लेड थोड़ा भी नहीं घूम रहा है। तो इसका देखिए कपलिंग चेंज करना है मात्र, और बाकी बात सब चीज़ ठीक है। तो इस नट को देखिए खोलना है और इसके बाद इसमें कपलिंग लगाना है, लेकिन यह दोस्तों खूब घूमता किधर भी नहीं है, पूरा जाम है। तो इसको देखिए प्लास से पहले ये एक ये सबसे पहले बात इसमें देख लीजिए दोस्तों, ये जो है सो उल्टा गुना खुलता है, यानी कि जैसे नॉर्मल नट को कसते हैं वैसे ही खुलता है, और जैसे खोलते हैं ऐसे ही कसाता है, ये उल्टा गुना इसमें रहता है। ठीक है दोस्तों, तो देख लीजिए इन नट को खोल लिया हूँ मैं। अब इस ब्लेड को दोस्तों खींच लेते हैं। और ये जो देखिए दोस्तों, ये बहुत जाम है, नहीं घूम रहा है, थोड़ा इधर इस, इस पर ठोकते भी है तो कुछ नहीं होता है। तो इसको क्या करेंगे, आगे पीछे किधर से भी नचा रहा है दोस्तों तो खुल नहीं रहा है, तो इस पर थोड़ा थिनर डाल देंगे। थिनर या बैटरी का जो पानी है दोस्तों वो भी आप यूज में ले सकते हैं, लेकिन उसको सावधानी से यूज करना होता है। लेकिन ये थिनर आप वैसे यूज कर सकते हैं। देखिए मैं थिनर दोनों तरफ से थोड़ा थोड़ा रख देता हूँ, जो इसमें जंग लगा हुआ है वो थोड़ा छूट जाए। तो थिनर रखने के बाद इसको थोड़ा देर फूलने के लिए पाँच मिनट छोड़ देते हैं। इसके बाद जब ये छूट जाएगा तो देखिए दोस्तों इसको फिर से खोलने की कोशिश करेंगे। तो अब देखिए दोस्तों थोड़ा थोड़ा घूमने लगा। और ये वीडियो जो है तो बिल्कुल नए आदमी हैं उनके लिए है दोस्तों, जो आदमी ये काम करते हैं जानते हैं इस बात को कि किस प्रकार से खुलेगा, उनके लिए नहीं है। तो ये देखिए दोस्तों, ये तो खुल गया, नीचे से नीचे का कपलिंग का जो टूटा हुआ था वो भी खुल चुका है, लेकिन ये साफ्ट जो है इसमें अटक गया है, यानी कि वो नहीं खुल रहा है दोस्तों। तो उसको खोलने के लिए देखिए दोस्तों इसमें क्या करेंगे, फिर से थिनर डालेंगे और कुछ देर फूलने के लिए छोड़ेंगे। इधर से जो नीचे की तरफ है उस तरफ से जाएगा। और मेरे चैनल पर दोस्तों फैन, मिक्सचर, ग्राइंडर, कटर और मोटर, पंखा, स्पीकर, यूनिट, ट्यूटर, डाइफर, इस सब का जो रिपेयरिंग का वीडियो मैं बनाकर डालता रहता हूं दोस्तों। तो अब देखिए मैं इसमें रिंच फंसा करके, सलाई रिंच है उसे फंसा करके इसको घुमा रहा हूं दोस्तों। देखिए अब ये सापट घूमने लगा दोस्तों, थोड़ा हार्ड घूम रहा है लेकिन ये सापट अब घूमने लगा है।
तो किस प्रकार से निकलेगा देख लीजिए, कितनी आसानी से मैं निकाल रहा हूँ। लेकिन थोड़ा इसमें धैर्य की बात होती है दोस्तों, तोड़ फोड़ नहीं करना है, जितना आराम से निकल जाए अच्छी बात रहेगी। और इसमें देखिए थिनर डाल डाल करके मैं इसको थोड़ा और फ्री कर दूंगा। पूरा फ्री होने के बाद ही इसको कुछ करेंगे। देख लीजिए इस पर थोड़ा चोट मार देते हैं। अब ये देखिए दोस्तों, ये निकल गया सापट, बहुत ही आसान तरीका से निकल गया दोस्तों। लेकिन अब ये नट फंस गया उसमें, थोड़ा हाथ नचाए थे तो इसीलिए थोड़ा हाथ कसा गया है। तब उसको हम किसी प्रकार से खोलेंगे, उसको पिलास से पकड़ के खोलेंगे उसको। पहले इसको साफ़ कर देते हैं अच्छी तरह से कि इसमें जो जंग तंग लगा होगा वो आराम से निकल जाएगा दोस्तों। तो देख लीजिए अब ये तो हो गया, अब इसको खोलना है। तो उसको खोलने के लिए दोस्तों अब पिलास से उसको पकड़ेंगे सापट को और नट में जो है दोस्तों वो लगा के कसेंगे। तो इसको अच्छी तरह से दोस्तों पहले फ्री कर देते हैं ताकि ये साफ़ सुथरा करने में अच्छा रहे और कोई दिक्कत नहीं आए बाद में। तो इसमें थोड़ा भी जंग नहीं रहना चाहिए दोस्तों। देख लीजिए मैं अच्छी तरह से इसको साफ़ कर रहा हूँ। जितने अच्छा तरह से इसको साफ़ कर दीजिएगा उतना ठीक रहता है दोस्तों। तब ये देखिए हो गया। अब इस पर मैं ब्लेड कस दिया हूँ। वो नट खोलने के बाद मैं ब्लेड उस पर कस दिया हूँ, फिक्स कर दिया हूँ ब्लेड को। अब ये देख लीजिए, अब इसमें थोड़ा कपड़ा लगा करके उसको अच्छी तरह से साफ़ कर देंगे दोस्तों। यही ये चटनी जार है मिक्सचर ग्राइंडर का। तो देख लीजिए इसका जो बूस है, बूस को मैं साफ़ कर रहा हूँ, वो हो गया है साफ़। और इसको भी थोड़ा कपड़ा से पोंछ देंगे और इस पर ग्रीस लगा करके दोस्तों इसमें डाल देंगे ताकि ये अच्छी तरह से फ्री हो जाए। और इधर से देखिए दोस्तों एक पत्ती पड़ेगा वाशर, वो वाशर डाल देंगे, काहे कि बूस थोड़ा नीचे है, हल्का एक वाशर के नीचे है तो एक वाशर डालेंगे तो ऊपर हो जाएगा। तो देखिए मैं इसमें वाशर डालूंगा और फिर आपको दिखाता हूँ कि किस प्रकार से ये सेट होता है और कितना आसान है दोस्तों इसको सेट करना। थोड़ा जंग उंग लग जाता है, जाम उम हो जाता है तो उसके लिए थोड़ा परेशानी होता है, लेकिन बाकी बात ठीक रहता है। तो देखिए अब इस पर मैं ग्रीस लगा देता हूँ। तो ग्रीस मैं ला रहा हूँ।
और देख लीजिए ग्रीस का मैं मेरे पास डिब्बा है और वही ग्रीस इसमें लगा रहा हूँ। तो देख लीजिए अब इसको जो है दोस्तों इसमें एकदम अच्छी तरह से लगा करके चेक कर लेना है कि कितना जाता है कितना बैठता है। देखिए दोस्तों मैं इसको अच्छी तरह से इसको सेट कर रहा हूँ तो चला गया पूरा, लेकिन ये ब्लेड जो है दोस्तों थोड़ा उसमें मेरा रगड़ खा रहा था, नीचे पेंदी में रगड़ खा रहा था, तो इसीलिए एक वाशर और इस पर डाल करके इसको सेट करेंगे दोस्तों। इधर से भी ठीक है, तो एक वाशर और जो इसमें डाल देंगे तो ये ठीक हो जाएगा दोस्तों। तो देख लीजिए एक वाशर इसमें और लगा रहे हैं। और देखिए ब्लेड नीचे रगड़ भी नहीं खाना चाहिए और ज़्यादा हाइट पे भी नहीं होना चाहिए। अगर ज़्यादा हाइट हो जाएगा दोस्तों तो ये मसाला में ही नहीं होगा, इसमें जो चीज़ इसमें पीसेंगे वो में ही नहीं होगा, थोड़ा मोटा पिसाएगा। तो इसीलिए दोस्तों इसको थोड़ा नीचे ही करके लगा देते हैं। तो अब इसको इसमें टाइट कर देंगे, उल्टा गुना टाइट होता है दोस्तों, तो इसके लिए देख लीजिए, देख लीजिए कितना फ्री चल रहा है दोस्तों, इसमें और कोई दिक्कत नहीं है अब। तो मेरा हो गया रिपेयरिंग इस जार का, और जो आदमी दे के गया है उसको आएगा उसको दे देंगे। अब वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। एकदम स्मूथली चल रहा है दोस्तों। धन्यवाद।